इस बार का सिलेक्शन होगा Percentile बेस पर। तो क्या है Percentile बला और इसको कैसे जानते हैं, कैसे निकालते हैं? तो बहुत सरल बात है, आज से काफी समय पहले से भी इसका इस्तेमाल हो रहा था, लेकिन क्योंकि अब ये प्रचलन में आया है group d में, तो मैं आपको सिखा देता हूं सबसे सरल सरल तरीके से कि Percentile कैसे निकालते हैं, और आप सब भी इसका इस्तेमाल करके Percentile को बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं किसी भी चीज के लिए। देखिए, railway group d में जो Percentile के नए फॉर्मूले को रखा गया है, वो Percentile का फॉर्मूला है number of student appear in the shift with the raw score equal और लेस देन कैंडिडेट। इतनी बड़ी अंग्रेजी पढ़ने का कोई मतलब नहीं, मैं आपको एक सीधी सी बात बताता हूं <clears throat> कि मेरा नंबर और मेरे से नीचे जितने भी नंबर है, आपको केवल उन विद्यार्थियों के चिन्हना है जिनका नंबर आपके नंबर के बराबर हो और आपसे नीचे हो। केवल उन विद्यार्थियों की संख्या को पता करना है और बटे में क्या लिखना है, total number of applicant in the shift, यानी कि उस शिफ्ट में कितने अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी। सौ से गुणा कर दीजिए, लीजिए Percentile आ गया। मैं आपको दिखाता हूं कैसे। मान लीजिए किसी एक डेट में, एक डेट में कोई एक डेट थी जिसमें सौ नंबर का पेपर हुआ और इस सौ नंबर के पेपर में तीन शिफ्ट थे, मॉडरेट, इजी और हार्ड। मैं बोलता हूं कि इजी शिफ्ट में है इतने बच्चों ने पेपर दिया और उनके नंबर ऐसे ऐसे लिखे। मैंने कहा बाबू मुझे ये बताओ कि इस पचहत्तर नंबर वाले का Percentile कितना है, इसका नाम है खुशबू मान लो, तो इस खुशबू का Percentile कितना है, यहां पे लिख देता हूं खुशबू, ठीक। मान लीजिए खुशबू के नंबर है पचहत्तर नंबर। मैंने कहा बताइए इजी शिफ्ट में खुशबू के नंबर का Percentile क्या है, तो आप क्या बोलोगे, जितने नंबर खुशबू के हैं और खुशबू से जितने लोगों के कम नंबर कम है उनकी संख्या, तो खुशबू और खुशबू से नीचे जो लोग हैं उनकी संख्या एक दो तीन चार पांच, पांच लोग ऐसे हैं जो खुशबू के बराबर अंक लाते हैं या खुशबू से नीचे अंक लाते हैं। बटे में क्या कुल कितने अभ्यर्थी थे इस इजी शिफ्ट में, तो आपने कहा दो, दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस अभ्यर्थी थे और गुणा कर दिया भाई सौ का, तो इसका मतलब पांच दूनी दस और दो से कटा पचास, यानी कि इसका जो Percentile बनेगा खुशबू का वो कितना बन जाएगा, पचास Percentile इजी शिफ्ट में। मान लीजिए मॉडरेट शिफ्ट थी, मॉडरेट शिफ्ट में आपसे पूछा गया तो बता भैया कि ये जो सत्तर नंबर वाला लड़का आया है, रामविलास नाम है इसका, इस रामविलास का जो है Percentile कितना है, इस अड़सठ सत्तर नंबर वाले बच्चे का Percentile कितना है, क्या जवाब देंगे, सत्तर नंबर वाले बच्चे का Percentile कितना है। जितनी भी समस्या है Percentile को लेकर कि हम नहीं निकाल पाते हैं, वो नहीं निकाल पाते, खेला ही खत्म कर देते हैं आज सीधे एक बार में सबसे सरल तरीके से। बोले सर सत्तर नंबर रामविलास के और रामविलास से जितने कम बच्चों के नंबर है उनको भी काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, छह बच्चे ऐसे हैं जिनके नंबर रामविलास के बराबर है या उनसे कम है बस। और बटे में टोटल बच्चों की संख्या छह इधर हो गए थे, चार इधर, यानी कि टोटल बच्चों की संख्या दस है और गुणा करना है सौ का, लीजिए Percentile आ गया दस गुणे साठ, यानी कि रामविलास के जो Percentile बनेंगे कितने बनेंगे, साठ Percentile. सत्तर नंबर लाके रामविलास का Percentile कितना बना, साठ Percentile. बहुत आसानी सी बात है। मान लो हार्ड शिफ्ट में मुझे पता करना है कि उनसठ नंबर वाले विद्यार्थी का Percentile कितना है, <clears throat> किसका, उनसठ नंबर वाले का। तो देखिए कुल विद्यार्थी यहां पे भी दस है, तो मैंने नीचे लिखा कुल विद्यार्थियों की संख्या। अब ये राम, इसको मान लीजिए इसका नाम है प्रभास, क्या नाम है, प्रभास। अब इस अगर प्रभास की बात करें तो प्रभास के नंबर उनसठ और इनसे कम वाले बच्चों की संख्या कितनी, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। तो यहां पे लिखे नौ और गुणे में लगा दिए सौ, जीरो से जीरो काटे, दस गुणे नब्बे, यानी कि राम जो प्रभास का Percentile है वो कितना है, Percentile नब्बे। तो आप इस तरीके से Percentile बड़े आराम से निकाल सकते हैं, कोई बहुत बड़ी हवा चीज नहीं। प्लस मैं अगर बात करता हूं कि यहां पर Percentile का इस्तेमाल कैसे होगा group d में, तो ये बोल्ड करेगा। यहां पर आप ये तो पता कर सकते हो Percentile में, भाई मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, आप ये तो पता कर सकते हो कि Percentile में कि उस शिफ्ट में कितने टोटल बच्चों ने एग्जाम दिया, लेकिन ये पता करना कि आपके नंबर कितने हैं, रॉ स्कोर आपका कितना है, ये भी बात आसानी से पता कर की जा सकती है। लेकिन ये पता करना कि आपके रॉ मार्क्स के बराबर या आपके रॉ नंबर के नीचे कितने ऐसे बच्चे हैं जिनका रॉ स्कोर आपके आपके नीचे, ये पता करना थोड़ा सा मुश्किल है। और अगर ये मुश्किल है तो इसका मतलब ये काम सिर्फ और सिर्फ बोर्ड के द्वारा ही किया जा सकता है। या तो अगर आप इस डेटा को पा सके तो आप आसानी से निकाल सकते हैं कि आपकी शिफ्ट में टोटल मान लीजिए सौ बच्चों ने दिया एग्जाम और आपके नंबर जो है सौ में से मैंने कह दिए, आपके नंबर आए सौ में से सत्तर, सत्तर से नीचे अगर मैं बोल देता कि सत्तर से नीचे नंबर लाने वाले बच्चों की संख्या है तीस, यानी सत्तर आपके नंबर के बराबर और उससे नीचे नंबर लाने वाले बच्चों की संख्या तीस है, तो आप क्या बोलते हैं, तीस यहां ऊपर सौ यहां नीचे, गुणे में सौ, सौ से सौ कट जाता है, यानी कि उसका Percentile क्या होता, तीस। बहुत सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सी। लेकिन इस डेटा को पता करना थोड़ा सा मुश्किल काम है, ठीक। लेकिन ये जो हवा बना है कि Percentile निकालना और Percentile इतना बड़ा होता है और कैसे निकाला जाता है, सब कोई दिक्कत नहीं, बड़े आसानी से आप किसी भी Percentile को आराम से शिफ्ट के अनुसार निकाल सकते हो, डेटा आपके पास होता है। अब एक छोटी सी जानकारी आपके लिए और कि इस पर सिलेक्शन किस प्रकार से होता है, जरा गौर करिएगा। जैसे इसी बात को ये जो लिखा हुआ था इसी को मैंने यहां पर लिख लिया कि ये अपने पास इजी शिफ्ट थी, ये मॉडरेट शिफ्ट थी और ये जो है हार्ड शिफ्ट थी। अब देखिएगा सिलेक्शन कैसे होता है, किस प्रकार से होता है, जानकारी को बहुत ध्यान से समझना, ठीक। इस नए Percentile स्कोर के अनुसार जैसे मैंने बोला कि आपका ये जो हुबली जोन का एग्जाम हुआ है, सपोज कर लीजिए यहां पर मैंने डेटा हुबली जोन के लिए लिख दिया, किसके लिए लिख दिया, हुबली जोन के लिए, और मैंने मान लिया कि इस हुबली जोन में सोलह वैकेंसी है। कितनी वैकेंसी, सोलह। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको क्या बोल रहा हूं, सोलह वैकेंसी मान ली। अब किसी भी शिफ्ट का जो हाईएस्ट स्कोर होता है वो अपने आप में उसका हंड्रेड Percentile होता है। ये भी हंड्रेड Percentile होगा, ये भी हंड्रेड Percentile होगा और ये भी हंड्रेड Percentile होगा, ठीक। अब सोलह वैकेंसी में जो छात्र होंगे बुलाए तीन गुना जाएंगे, लेकिन जो होगा सिलेक्शन तो सोलह ही छात्रों का होगा। तो जो सबसे पहले टॉपर है, मान लीजिए मीडियम शिफ्ट का जो मॉडरेट शिफ्ट का था टॉपर उसका सिलेक्शन हो गया, इजी शिफ्ट के टॉपर का सिलेक्शन हो गया, हार्ड शिफ्ट के टॉपर का सिलेक्शन हो गया, इन लोगों का सिलेक्शन हो गया। अब उसके बाद जो सेकंड टॉपर है, जैसे 75 नंबर वाले की बात करते हैं, इसका जो Percentile है इसका सिलेक्शन हो गया मॉडरेट शिफ्ट से, इसमें जो सेकंड टॉपर है उसका सिलेक्शन हो गया, इसमें जो सेकंड टॉपर है उसका भी सिलेक्शन हो गया।
नंबर देखिएगा 75 है, 89 है, 59 है, लेकिन सिलेक्शन हुआ। तीसरे पर जो इसके नीचे है इसका सिलेक्शन हो गया 74 वाले का मॉडरेट शिफ्ट में, इजी शिफ्ट में 88 वाले का सिलेक्शन हो गया, फिर उसके बाद यहां पर 55 वाले का सिलेक्शन हो गया। अब बची है एक शिफ्ट, अब एक वैकेंसी, तीन पचे अगर मैं बात कर लेता हूं, तीन तरीका नौ लोगों का सिलेक्शन हो गया। अगले पर बात करते हैं, फिर यहां पे सिलेक्शन हो गया, इसका हो गया, यहां पर इसका हो गया, तीन चौको बारह लोग सिलेक्शन हो गए, फिर सत्तर वाले का हो गया, यहां पर सीक्वेंस बना रहेगा, फिर यहां पर इसका सिलेक्शन हो गया। यानी अब देखो आप तो पांच पांच दस पांच पंद्रह लोगों का सिलेक्शन हो गया। अब बचा एक, ये एक में किसका सिलेक्शन होगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये एक में सिलेक्शन किसका होगा, क्योंकि अगर मैं यहां पर देखूं तो ये 48 नंबर लाकर जो Percentile देखा जाएगा कितना होगा, पांच बटे दस, यानी कि इसका जो Percentile बनेगा इसका भी 50 Percentile बनेगा 48 वाले का, जिसका हार्ड शिफ्ट में था। अगर मैं यहां 75 वाले का Percentile देखूं तो इसका भी 50 Percentile बनेगा इजी शिफ्ट वाले का। और अगर मैं यहां पर अड़सठ नंबर की बात देखूं तो इसका भी 50 Percentile ही बनेगा, ये मॉडरेट शिफ्ट का। तो आप कहोगे सर Percentile तो सबके 50 बन रहा है, लेकिन यहां पर नंबर किसी के अड़सठ है, किसी के 75 है, किसी के 48 है, तो सिलेक्शन किसका होगा? तो भाई यहां पर रॉ मार्क्स का कोई मतलब नहीं होगा, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि रॉ मार्क्स का कोई मतलब नहीं होगा, अब मतलब होगा Percentile से। तो सर 50 50 50 हु इज सिलेक्टेड. तो भाई ध्यान से सुनना, अगर इन तीनों में किसी को सिलेक्ट करना हुआ जिसके नंबर क्या क्या है, अड़सठ है, पचहत्तर है, अड़तालीस है, इन तीनों में अगर किसी को सिलेक्ट करना होगा तो उसको सेलेक्ट किया जाएगा जिसकी एज इनमें से सबसे ज्यादा है। इन तीनों में जिसकी एज सबसे ज्यादा होगी उसको सेलेक्ट किया जाएगा, सबसे पहली बात जिसकी एज ज्यादा होगी। अब मैं मान लेता हूं कि इन दोनों की एज भी सेम हो गई, अब किसका सिलेक्शन होगा? तो अब इनका जो सिलेक्शन होगा वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अनुसार होगा, जिसका नाम का पहला अल्फाबेट पहले आएगा उसका सिलेक्शन होगा, जिसका बाद में आएगा उसको रोक दिया जाएगा। बात समझे कि सिलेक्शन का क्राइटेरिया किस प्रकार से सेलेक्ट किया जाता है, किस प्रकार से होता है Percentile में। अच्छा, पुराने अगर Percentile के फॉर्मूले की बात कर लेते हैं तो जब जो पुराना Percentile का फॉर्मूला था उसमें क्या होता था भाई, बहुत ध्यान से समझना, उसमें क्या होता था कि जिसका हार्ड शिफ्ट का पेपर आ गया, मतलब जिस शिफ्ट का पेपर हार्ड है उसके नंबर पता चला एक साथ किसी के 20 बढ़ गए, किसी के 25 बढ़ गए, तो उसको बहुत फायदा मिल जाता था। जिसका इजी शिफ्ट है उसके नंबर को बढ़े बढ़े नहीं तो कहो दो ही नंबर बढ़े, कहो हो सकता है एक बार बढ़े ही नहीं, पुराने में ये हुआ था, ठीक। और वहां पर क्या होता था, ज्यादातर सिलेक्शन क्या हो जाते थे, हार्ड शिफ्ट वालों के ही हो गए। लेकिन इस नए फॉर्मूले से सिलेक्शन सभी में, सभी शिफ्टों में होंगे, चाहे वो इजी शिफ्ट का हो तो भी सिलेक्ट होगा, मॉडरेट शिफ्ट का हो तो भी सिलेक्ट होगा, हार्ड शिफ्ट का हो तो भी सिलेक्ट होगा। एक रेशियो के हिसाब से फॉर्मूले को बनाया गया है। तो आपने ये देखा कि सिलेक्शन की रेलवे में किस प्रकार से होगा और ये जो normalisation का फॉर्मूला होता है जो Percentile पर बेस्ड है, ये किस तरीके से काम करेगा। तो ये पूरी बातें आपको सीखनी है, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं थी जो आपको नहीं आती, बहुत इजी बात थी जो मैंने आपको इससे भी सरल शब्दों में आपको समझाया।
कि किस प्रकार से नॉर्मलाइजेशन होता है और किस प्रकार से सिलेक्शन होता है, ठीक। तो इसी छोटे-छोटे जो डिटेल है ना रेलवे से संबंधित चीजों की, जो हो सकता है किसी भी चीजों के कारण आपको नहीं पता चल पाते, तो ऐसी छोटी-छोटी डिटेल के साथ पाठशाला रेलवे की टीम आपके सामने उपस्थित होती रहेगी। मैं anurag dixit आप सबसे इस बात के साथ लेता हूं विदा। बाय बाय, जय हिंद, टेक।